लाइब मिन्ट का आर्टिकल है In a first US Surgeon's transplant pig heart into human patient US Surgeon's ने जो सुर का दिल है उसको इनसान में मतलब आप कह सकते हो कि ट्रांस्प्लांट कर दिया है तो अब हम इसके बारे में समझेंगे कि आखिर ये पूरा मामला क्या है इनसान कैसे सुर बन सकता है देखे ये महासे हैं जिन में transplant किया गया है ये दिल के ऐसे photo डाल दी गई है कि आप लोगोंने बहुत सारे तीर विर बनाया होंगे दिल पे तो इसको चलिए समझते हैं कि आखिर ये पूरा मामला क्या है देखे इसको समझने से पहले आपको एक word समझना पड़ेगा जीनो ट्रांस प्लांटेशन अब जीनो ट्रांस प्लांटेशन होता क्या है अगर मैं इसको लिख दूँ तो जीनो प्लांटेशन थोड़ी लंबी spelling है जीनो ट्रांस प्लांटेशन अब सबसे पहले इसका मतलब समना जरूरी है कि जीनो ट्रांस प्लांटेशन होता क्या है या इनसान को सूर कैसे बनाया जाता है तो चलिए समझते हैं पहले हमको एक तर्म समझना है जिसका नाम है Xeno Transplantation इसका मतलब यह हुआ कि अगर हम किसी non-human tities को या organ को human में transplant कर दे इसी को बोलते है Xeno Transplantation यानि जैसे अभी हमने सुर को वहदय को दिल को निकाला और human में transplant कर दिया तो यह क्या हो गया इसी को बोलेंगे xeno transplantation xeno transplantation का मतलब हुआ किसी भी ऐसे जो non-human है उसके कुछ tissues को या organs को निकाल कर human में transplant करना ही क्या कहलता है human में transplant करना ही कहलता है xeno transplantation अब जो दूसरा term आप लोग को समझना है वो समझना है gene editing तो gene editing क्या होता है सबसे पहले यह समझी है हम अगर किसी दूसरे जीव के या दूसरी species के organ को species क्या होता species का मतलब यह हो सकता है कि कोई भी living organ या living organism जो आपस में sexual reproduction ना कर सके वो एक species का member नहीं होता है जो लोग भी आपस में sexual reproduction कर सकते हैं वो एक species में सामिल होते हैं जैसे अगर मैं कहूँ कि बंदर हो गया और चिंपैंजी हो गया और human हो गया क्या यह लोग sexual reproduction कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं इसलिए इनकी species अलग है तो यहाँ पर सबसे पहले आपको यह समझना जरूरी है कि gene editing क्या होता है gene editing के माध्यम से हम किसी भी organism के DNA में अपनी इच्छा नुसार कुछ परिवर्तन कर सकते हैं फिर बता रहा हूँ gene editing क्या होता है कि technology के माध्यम से हम किसी के DNA में organism के DNA में कुछ अपनी इच्छा नुसार कुछ परिवर्तन कर सकते हैं तो उमीद है कि xenotransplantation और gene editing आप समझ पाए हो गए अब हम देखेंगे कि हार transplant कैसे किया गया है यह जो sewer का दिल था वो इन महोदे के कैसे लगाया गया transplant किया गया देखिए सबसे पहले क्या होगा इससे पहले जितने भी इस प्रकार के transplantation की news आती थी सब में पता चलता था कि यह जो भी मामला था वो पूरी तरीके से असफल हो गया आज तक ऐसा कोई भी सफल प्रयास नहीं हो पाया था क्योंकि जब भी इस प्रकार के किसी जीव का कुछ किसी भी प्रकार का कोई organ human में लगाया जाता था तो human का immune system rejection देता था जिसके कारण अंतता human की असफलता लगती थी हाथ और कई बार देखा गया कि human की मृत्ति हो गई जैसे केस आया था कि गुहाटी के एक डॉक्टर साहब थे उन्होंने इसी प्रकार का कुछ काम किया था और बाद में infection के कारण उस वेक्ति की मृत्ति हो गई थी तो समस्या क्या होती थी यह समझिये इसमें अगर मैं समस्या बताओं कि जैसे किसी दूसरे जीव के organ को इंसान में लगाया जाता था तो इसमें होता क्या था कि इसमें विसेश प्रकार की कोशिकाओं में सूगर पाया जाता है और जैसे यह human में लगाया जाता था इंसान में लगाया जाता था तो इस सूगर के खिलाब human body का जो immune system है वो response करता था और उसके कारण गुहाटी में एक व्यक्ति की मृत्ति हो गई थी जिस डॉक्टर ने उसके transplantation किया था उसको भी jail हो गई थी इसलिए अभी तक जितने इस प्रकार के जीवों से मनुस्यों में जो भी transplantation होता था सूगर से जो भी मनुस्यों में transplant हुआ था अस तक मामला कोई भी सफल नहीं हो पाया था क्यों क्योंकि human का immune system उसके खिलाफ response देता था infection या किसी अन्य कारण से वो उस वेक्ति की मृत्यू हो जाती थी लेकिन पहली बार ऐसा हुआ है इसलिए जादा नियूज में है कि पहली बार ऐसा हुआ है कि ये वेक्ति जो है ये बच गए है ये सूवर के दिल पर या सूवर के वो organ transplant किया जाता है human में तो इस heart में जो cell होंगी उसमें जो sugar पाया जाता है उनके खिलाफ हमारी body का जो immune system है वो response करेगा और फिर infection और बहुत सारी समस्य होंगी जिसके कारण वेक्ति की मृत्ति हो जाती थी अब मैंने शुरुआत में आपको बताया था gene editing technology अब gene editing technology के माध्धम से क्या हुआ कि अगर gene editing technology के माध्धम से हम किसी भी organism के DNA में कुछ परिवर्तन कर सकते हैं तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो cell में मौजूद सूगर था फिर बोलाओ cell में मौजूद जो सूगर था जो सूगर का जो दिल था दिल में जो cells होँगी सूगर होगा उस सूगर को gene editing के माध्धम से काट कर निकाल दिया गया या हटा दिया गया gene editing के माध्धम से उसको सूगर को अलग कर दिया गया अब इसका फायदा क्या हुआ कि जब ये heart इन में लगाया गया, तो organ जब गया, तो सूगर था नहीं, हमारी body का जो response system था या हमारी body का जो immune system है, उसने response किया नहीं, और वेक्ती अभी तक ये safe है, तो ये भविस के लिए बहुत सारी संभवनें छोड़ के जाता है, क्यों? क्योंकि हमको पता है कि भारत में या भारत नहीं, पूरी दुनिया में बहुत सारे ऐसे organs की कमी पाई जाती है, तो उस कमी को अगर ये successful मामला रहा, तो कई और जीवों से या सूरों के माध्यम से इस प्रकार के organs की कमी को पूरा किया जा सकता है, लेकिन एक समस्या भी है, अब समस्या क्या है, ये समझ ये, कि जितने भी animal right organization है, उन्होंने इसको oppose किया है, कि आप जानवरों की हत्या करोगे या जानवरों की जान लोगे, क्यों कि किसी इनसान को बचाने के लिए, तो ये एक अलग प्रकार का एक मामला है, कि क्या ये उचित है कि किसी जीव का heart निकाल कर किसी इनसान के लगा देना और हो सकता है भविस्ट में, जादा इसके खिलाफ अगर आप देखोगे जादा ही successful हो, तो हो सकता है, बहुत सारे जीवों की हत्या भी की जाए, इनसान को बचाने के लिए, तो इसलिए कई animal rights organization हैं या groups हैं, उन्होंने इसको oppose किया है, तो उमीद है, आप लोग समझ पाए होगे।